सरकारी एजेंसी नैफेड की अच्छी लिवाली से सरसों के दाम में जो तेजी बंती दिखाई दी है वह फिलहाल आगे भी बरकरार रहने की संभावना है। हालांकि उद्योग व्यापार संगठनों ने रभी तिलहन तेल सेमिनार में 121 लाक टन सरसों के उतपादन का अनुमान लगाया था लेकिन अब कुछ जानकार यह मान कर चल रहे हैं कि वास्तविक उतपादन इससे करीब 5 लाक टन कम हुआ है क्योंकि कुछ क्षेतरों में सरसो की डैनिक आवग भी घटने लगी है जबकि मांग मजबूत रहने के संकेत मिल रहे हैं अंतराष्ट्रिय बाजार का रूख भी सरसों एवं इसके तेल की कीमतों को मजबूत बनाए रखने के लिए अनुकूल है दूसरी और चालूरभी मार्केटिंग सीजन में अप्रेल से मई की पीक अवधी के दौरान एक समय राष्ट्रिय अस्तर पर थोक मंडियों में सरसों की ओसत दैनिक आवग भी घटने लगी है जबकि मांग मजबूत रहने के संकेत मिल रहे हैं अंतराष्ट्रिय बाजार का रूख भी सरसों एवं इसके तेल की कीमतों को मजबूत बना रखने के लिए अनुकूल है चालू रभी मार्केटिंग सीजन में अप्रेल से मई की पीक अवधी के दौरान एक समय राष्ट्रिय अस्तर पर थोक मंडियों में सरसों की ओसत दैनिक आवग बढ़कर 10-11 लाक बोरी तक पहुँच गई थी जो अब घटकर 3-3,50,000 बोरी र चुक नहीं है ऐसा प्रतीत होता है कि छोटे एवं मध्यम श्रेनी के किसान अपनी सरसों के स्टॉप का बड़ा भाग पहले ही बेच चुके हैं और अब बड़े-बड़े उतपादकों के पास माल का अच्छा खासा स्टॉप मौजूद है जो इसे धीरे-धीरे बेचने का प्रयास कर सकते हैं साथ ही विश्व बाजार में विभिन कारणों से सोया बीन, सूरज मुखी एवं ओयल पाम का भाव उंचा हो गया है जिससे इसके तेल की कीमत भी मजबूत हो गई है भारत में इसकी पहुच का खर्च बढ़ गया है कुछ समय तक बाजार उंचा रह सकत है राजस्थान के प्रमुक उत्पादक क्षेत्रों में सरसों की आवक अपने पीक स्तर के मुकाबले अब करीब 40-45 प्रतिशत घट गई है इसके फलस्वरूब जैपुर में 42 प्रतिशत कंडिशन वाली सरसों का भाव मई के आरंभ में प्रचलित मूल्य 5,300-5,325 प्रतिकिलो से बढ़कर 117-118 रुपए प्रतिकिलो हो गया है ब्यूरो रिपोर्ट मार्किट टाइम्स टीवी